Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एग्जाम्पल नंबर थ्री से स्टार्ट करेंगे application of integration. Last video में हमने एग्जाम्पल नंबर वन और टू के बारे में बात की थी और यहाँ पे हमने बेसिक देखा था कि एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन को सॉल्व कैसे करना है और एमसी से कॉस्ट कैसे निकाली जाती है। एग्जाम्पल नंबर थर्ड के अंदर यहाँ पे हमें एमसी दिया है, Marginal Cost गिवन है और क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछता है कि टोटल कॉस्ट हमें निकालनी है when x is equals to two and F C is equals to six lakh. अब यहाँ पे हम इसको पुट करेंगे और एग्जाम्पल नंबर थ्री को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर थ्री में हमें एमसी फंक्शन गिवन है, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो यहाँ पे हमारा कॉस्ट फंक्शन निकल कर आएगा। Four plus five x square plus three by two e की पावर माइनस एक्स। अब यहाँ पे फोर का जब आप इंटीग्रेशन करेंगे तो आ जाएगा four x plus five x cube upon three minus three by two e की पावर एक्स प्लस के। अब यहाँ पे आपका ई की पावर माइनस एक्स था, इसको हमने नीचे लेके गए, माइनस साइन बाहर आ जाएगा और ई की पावर एक्स आ गया, हमने इसको ऊपर करके लिख दिया। अब क्वेश्चन में आपको फिक्स्ड कॉस्ट यहाँ पे बोलता है सिक्स लाख और x is equals to zero put करके हम यहाँ पे कांस्टेंट के फंक्शन की वैल्यू को निकालेंगे। तो यहाँ पे सिक्स लाख को सिर्फ आप यहाँ पे सिक्स पुट करेंगे, यहाँ पे x की जगह पे जीरो पुट करेंगे तो ये फंक्शन जीरो हो जाएगा, साथ में आपका जीरो आ जाएगा माइनस थ्री बाई टू ई की पावर जीरो प्लस के, ई की पावर जीरो आपका वन होता है, ये मैंने आपको लास्ट क्लास में ही बताया था। तो ये आ जाएगा six is equals to zero plus zero minus three by two plus k. अब थ्री बाई टू यहाँ पे नेगेटिव का है, दूसरी साइड जाके ये पॉजिटिव हो जाएगा और इसकी वैल्यू यहाँ पे निकल कर आएगी फिफ्टीन बाय टू। तो यहाँ पे हमारा कॉस्ट फंक्शन निकल कर आया है four x plus five upon three x cube minus three by two e की power minus x plus fifteen by two. तो ये निकल कर आ चुका है। अब यहाँ पे क्वेश्चन में बोलता है when x is equals to two, यहाँ पे हमें कॉस्ट फंक्शन को फाइंड करना है जब आपका x की वैल्यू दो हो। अब यहाँ पे हम हर जगह माइनस मतलब टू पुट करेंगे और इसकी वैल्यू को फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे आप टू को इंटू करेंगे फोर के साथ में तो ये आ जाएगा एट, टू का यहाँ पे क्यूब करेंगे तो ये आ जाएगा आपका eight, five by three multiply eight minus three by two e की power minus two plus fifteen by two. E की पावर माइनस टू की हमें वैल्यू नहीं पता तो इसको हम दूसरी साइड लिख देंगे और कांस्टेंट को एक साथ में यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे। Eight plus forty upon three plus fifteen by two minus three by two e की पावर माइनस टू। इन तीनों का यहाँ पे हम एलसीएम ले लेंगे तो ये आ जाएगा आपका सिक्स Forty eight plus eighty plus forty five minus three by two e की पावर माइनस टू। तो कॉस्ट फंक्शन आपका निकल कर आया है one seventy three upon six minus three by two e की पावर माइनस टू। तो ये फंक्शन आपका निकल कर आ चुका है। तो क्वेश्चन में बस हमें यही बोलता है कि सबसे पहले आपको x is equal to two solve करना है और यहाँ पे आपको कांस्टेंट फंक्शन निकालना था, कॉस्ट फंक्शन निकालना था। इसके बाद में आता है आपका example number four, M C is equal to log x square. इस टाइप का क्वेश्चन मैंने आपको वहाँ पे इंटीग्रेशन में बाय पार्ट्स में करवाया था। इसको हम यहाँ पे बाय पार्ट से सॉल्व करेंगे। बाय पार्ट से इसका जो इंटीग्रेशन है वो इजीली निकल कर आ जाएगा। एम सी का इंटीग्रेशन करेंगे तो यहाँ पे आपका कॉस्ट फंक्शन निकल कर आएगा। इसके बाद में हम इंटीग्रेशन करेंगे log x square multiply one d x. यहाँ पे हम you we के फॉर्मूले से इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे आ जाएगा पहले वाला एज it is, दूसरे वाले का इंटीग्रेशन, वन का इंटीग्रेशन हो जाता है आपका एक्स, बीच में साइन माइनस, इंटीग्रेशन पहले वाले का डेरिवेटिव, तो ये आपका चेन रूल से हो जाएगा। और इसके बाद में आता है आपका दूसरे वाले का इंटीग्रेशन, तो ये आ जाएगा एक्स, एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे आपको फिर से इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स लगाना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा आपका log x square into x minus two. तो यहाँ पे आप दोबारा से फॉर्मूला पुट करेंगे, पहले वाला एज it is, दूसरे वाले का इंटीग्रेशन, वन का इंटीग्रेशन होता है आपका एक्स, बीच में साइन माइनस इंटीग्रेशन, पहले वाले का डेरिवेटिव, दूसरे वाले का इंटीग्रेशन। अब यहाँ पे हम ब्रैकेट्स को ओपन करते हैं तो ये आ जाएगा log x square x minus two, ये हो जाएगा आपका यहाँ पे एक्स लॉग एक्स, और यहाँ पे जब आप इसका दोबारा से इंटीग्रेशन करेंगे तो ये आ जाएगा आपका एक्स। अब इसके बाद में यहाँ पे आप लिख सकते हैं log x x square x minus two, यहाँ पे आप एक्स को कॉमन ले सकते हैं तो अंदर बच जाएगा log x minus one plus k. अब क्वेश्चन में आपको बोलता है कि c की वैल्यू 22 और x की वैल्यू 1। अब आपको यहाँ पे कांस्टेंट की वैल्यू फाइंड करनी है। तो c की जगह पे आप 22 पुट करेंगे और x की जगह पे 1। लॉग 1, लॉग 1 की वैल्यू आपकी होती है 0। तो जब आप यहाँ पे लॉग 1 पुट करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 0 multiply 1 minus 2 multiply 1 bracket log 1 की वैल्यू आ जाएगी आपकी 0 माइनस 1 प्लस के। अब ब्रैकेट्स को ओपन करेंगे, ये हो जाएगा आपका 22 minus two into zero plus two plus k. ये फंक्शन भी आपका 0 हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 22, इस साइड प्लस है दूसरी साइड जाके माइनस टू हो जाएगा। तो फंक्शन आपका कांस्टेंट निकल कर आया है 20। अब यहाँ पे इसको हम पुट कर देंगे कॉस्ट फंक्शन के अंदर, तो कॉस्ट फंक्शन आपका आ जाएगा यहाँ पे। कॉस्ट फंक्शन हमारा निकल कर आया था ये वैल्यू, तो यहाँ पे आ जाएगी लॉग एक्स का square x minus two x log x minus one plus twenty.
तो ये आपका कॉस्ट फंक्शन जो है वो निकल कर आ चुका है। इसके बाद में क्वेश्चन में आपको बोलता है x is equals to hundred units. अब यहाँ पे आपको कॉस्ट फंक्शन की जो वैल्यू है उसको फाइंड करना है। When x is equals to hundred units, तो हम यहाँ पे x की जगह पे हंड्रेड पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा आपका हंड्रेड मल्टीप्लाई लॉग हंड्रेड का square minus two hundred log hundred plus two hundred plus twenty. अब यहाँ पे आपको लॉग हंड्रेड की वैल्यू यहाँ पे देखनी है, तो यहाँ पे आपका लॉग हंड्रेड जो होता है उसकी वैल्यू होती है टू, और ये आप टेबल में से भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे लॉग हंड्रेड आपका टू है, टू का स्क्वायर जब आप करेंगे तो ये आ जाएगा आपका हंड्रेड मल्टीप्लाई टू का स्क्वायर हो जाएगा आपका four minus two hundred multiply two plus two hundred twenty. इसके बाद में यहाँ पे ब्रैकेट्स को ओपन करेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा आपका four hundred minus four hundred plus two twenty. अब ये फंक्शन इसके साथ में कैंसिल हो जाएगा और आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा टू ट्वेंटी रुपीज़। तो कॉस्ट फंक्शन यहाँ पे आपकी निकल कर आ चुकी है। तो अभी हमने फोर्थ क्वेश्चन किया है, इसी तरीके से यहाँ पे आपका फिफ्थ क्वेश्चन सॉल्व होगा। इसके अंदर आपको एमसी की वैल्यू गिवन है और यहाँ पे आपको Average Cost सेवन यूनिट्स के लिए निकालना है। इसके बाद में आता है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ। इसको आपको फॉर्मूले से यहाँ पे प्रूव करना है। ये प्रूविंग का क्वेश्चन है आपका। एग्जाम्पल सेवन एंड एट ये भी आपके होमवर्क क्वेश्चन है जिसके अंदर आपको एमसी गिवन है और 200 से 400 यहाँ पे लिमिट आपको गिवन है। एग्जाम्पल नंबर एट आपका प्रूविंग का क्वेश्चन है और यहाँ पे आती है आपकी एक्सरसाइज नंबर 10.1। सबसे पहले यहाँ पे आपके दो क्वेश्चन गिवन है। ये वाला जो पार्ट है इस टाइप का क्वेश्चन मैंने आपको एग्जाम्पल करवाया था, एग्जाम्पल नंबर वन, और ये आपका एग्जाम्पल नंबर टू के तरह रिलेटेड है दोनों ही। इसके बाद में आता है आपका एग्जाम्पल नंबर थ्री से लेके नाइनटीन यहाँ पे आप कर सकते हैं इजीली, और इन सब के यहाँ पे आप क्वेश्चंस को स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं। तो इसी के साथ में आपके एक्सरसाइज नंबर 10.1 जो है वो कंप्लीट होती है और यहाँ पे आप इसके आंसर्स भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी एक्सरसाइज 10.1 कंप्लीट होती है जिसके अंदर आपकी कॉस्ट फंक्शन आती है। नेक्स्ट एक्सरसाइज के लिए हम यहाँ पे मार्जिनल रेवेन्यू के बारे में बात करेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पे नए हो तो आप सब्सक्राइब करें और आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much for watching.